मकर संक्रांति दो दिन मनाई गई। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि लोग बड़ी संख्या में यहाँ पे मौजूद है, जहाँ पे धर्म पुण्य का कार्य किया गया। लोगों से बातचीत करना चाहूँगा। सर्वप्रथम किस तरह का महत्व है बताना चाहेंगे मकर संक्रांति का?
ऐसा है कि काफ़ी वर्षों से मकर संक्रांति चौदह जनवरी को मनाते थे, लेकिन अब की दफ़े चौदह और पंद्रह दो दिन का है, क्योंकि रात्रि को इसकी लगन आई थी, मकर लगन, इसके कारण से आज इसका दान पुण्य का कार्यक्रम है।
किस तरह का दान पुण्य का महत्व रहता है बताएं।
कोई भी बहुत सारी वस्तुओं का दान होता है, मिठाइयों का दान होता है, सोना चांदी का दान होता है। आज के लिए ठाकुर जी के लिए तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दान है। हर हमारे पूरे देश के लोग आज जो है मकर संक्रांति के पर्व पर पंद्रह जनवरी के ठाकुर जी के लिए बहुत सारे वस्त्रों का दान दे रहे हैं।
दान दे रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे मकर संक्रांति के अवसर पर किस तरह की बात कहेंगे?
मकर संक्रांति हमारे हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि विश्व में धर्म के नाम से और दान पुण्य के नाम से प्रसिद्ध है। और मुख्य बात यह है कि संस्कृति और धर्म के आधार पर ये समय ऐसा होता है कि यदि हम कोई भी दान करते हैं तो उसका हमारे को 21 गुना फल मिलता है।
इक्कीस गुना फल बनता है। क्या कहना चाहेंगे मंत्री महोदय, जिस तरह से जिस तरह से पतंगबाजी का भी महत्व होता है, दान पुण्य के महत्व, क्या कहना चाहेंगे?
निश्चित रूप से हमेशा इस बार मकर संक्रांति दो दिन का त्यौहार रहा है और कल भी खूब पतंगबाजी हुई थी, आज भी पतंगें उड़ रही है और आज तो विशेष तौर से दान पुण्य का कार्यक्रम सबसे ज़्यादा हो रहा है। अभी जैसे सुभाष जी बेदी जी ने यहाँ तरह तरह के व्यंजन बनवाए हैं और ये अभी बच्चियों को स्वेटर वगैरह वितरण कर किया है और ये इस तरह का कार्यक्रम आज के दिन सभी जगह हो रहा है।
प्रधानमंत्री मोदी द्वारा गत दिवस एक फोटो वायरल की गई थी गायों को देते हुए घास, उस पर कुछ कहना?
नहीं, निश्चित रूप से मोदी जी का ये बहुत बड़ा बड़पन है और धर्म के प्रति उनकी जो निष्ठा है, निश्चित रूप से आप देख रहे हैं कि पिछले दस दिन से दस दिन से वो नीचे सो रहे हैं और वो जब तब तक प्राण प्रतिष्ठा मंदिर की नहीं हो तब तक वो नीचे सोएंगे और वो व्रत भी रख रहे हैं, एक टाइम ही वो खाना खा रहे हैं और व्रत भी रख रहे हैं और ग्यारह दिन का अनुष्ठान कर रहे हैं। तो ये पहली बार देश के अंदर ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जिसकी।
क्या कहना चाहेंगे मकर संक्रांति के जिस तरह से गायों के लिए भी होता है, मूक पशुओं के लिए?
मकर संक्रांति को हमारी संस्कृति में एक पुण्य का दिन माना गया है। इस दिन दान पुण्य का बहुत ज़्यादा महत्व है। कहते हैं इसके इस दिन किया गया दान कई गुणा होकर मिलता है, इसलिए लोग बहुत ज़्यादा करते हैं। ये पहले हमेशा से चौदह जनवरी को मनाई जाती थी, इसलिए लोग यही मानते हैं कि चौदह तारीख है वो संक्रांति है। लेकिन वास्तव में ये है, मैंने पूछा पंडितों से तो उन्होंने कहा कि चालीस साल तक ये चलता है एक ही तारीख, उसके बाद अब पंद्रह तारीख आ रही है तो ये चालीस साल तक पंद्रह तारीख को ही मकर संक्रांति आएगी, ऐसा पंडितों ने बताया। तो इसका पूरा महत्व है। और मोदी जी ने तो दान दान पुण्य किया, गायों के लिए तो दान पुण्य करने का बहुत ज़्यादा महत्व है। आप कभी भी देख लेना, आजमा के देख लेना, गाय के निमित्त आपने अगर दस रुपये खर्च किए तो आपके सौ रुपये का लाभ तुरंत हो जाएगा। मैंने ऐसा मेरी ज़िंदगी में देखा है। इसलिए निश्चित रूप से ये बड़ी ही महत्वपूर्ण बात है। और मोदी जी अनुष्ठान कर रहे हैं अभी ग्यारह दिन का, उसमें वो कुशा के आसन पर धर्मगुरुओं के बताए अनुसार नीचे कुशा के आसन पर सोते हैं, एक समय भोजन करते हैं। और उन्होंने प्रण किया था कि मैं अयोध्या में तभी आऊँगा दोबारा जब वहाँ रामलला विराजमान होंगे। और वो कार सेवा के टाइम वहाँ गए थे और उसके बाद ये केवल उन्होंने के वहाँ पर जो शिलान्यास का कार्यक्रम हुआ था तभी वो अयोध्या में गए थे। उससे पहले दो बार गए, लेकिन फैजाबाद से लौट गए, कभी कहीं से लौट गए, लेकिन अयोध्या में नहीं गए थे। उनका प्रण था कि जब वह कार सेवा के टाइम है उन्होंने कहा था कि मैं तभी आऊँगा अयोध्या दोबारा जब राम मंदिर बनेगा।
ये थे समस्त व्यक्ति सुजानगढ़ के नागरिक जिन्होंने अपनी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है, मकर संक्रांति का महत्व बताया है, दान पुण्य का महत्व बताया है। Bharat Express से शैलेंद्र लाटा की रिपोर्ट।